आपका स्वागत है जो भी बैद्यों की राय के मताबिक होते है आज हम आपको लेकर आए हैं हरी मिर्च से सम्मंदित एक वीडियो अभी तक आप इसके जो फाइदे हैं उनके बारे में अनजान हैं लेकिन आज हम आपको ऐसे फाइदे बताएंगे जो आपको चौका देंगे कि हरी मिर्च खाने के आखिर फाइदे क्या क्या होते हैं चलिए एक शोद के अनुसार हरी मिर्च से हरी मिर्च से सम्मंदित सारी बिमारियां ठीक हो जाती हैं दिल के लिए हरी मिर्च काफी फाइदे मंद होती है इसे रक्त में ठक्के की समस्या ठीक हो जाती है ये आपके पाचन तंत्र को मजबूत कर पाचन करियाओं को दुरुस्त करती है हरी मिर्च में फाइवर्स की मातरा अच्छी होती है जिससे भोजन का पाचन जल्दी होता है और आपकी कबज़ जैसी समस्या भी नहीं होती है और्थ्राइटिस के मरीजों के लिए भी हरी मिर्च बेहत फाइदिमंद होती है इसके अलावा ये शरीर के अंगों में होने वाले दर्द को भी कम करने में सहयक होती है बात करते हैं अगले फाइदे की दोस्तो हरी मिर्च में प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाले बिटामिन सी चोट या घाब को भरने के काम में साहिक होता है बिटामिन सी हड्डियों दांतों और आखों के लिए बहुत फाइदेमंद होता है अगले फाइदा देखते हैं हरी मिर्च में भरपूर मात्रा में बिटामिन सी होता है जो रोगों से लड़ने की क्षमता में ब्रद्दी कर हमारी प्रतिरोध और क्षमता को मजबूत बनाता है हरी मिर्च खाने के बाद आपकी नाक का खुल जाना भी इसी का एक उधारन है कैंसर से लड़ने और शरीर को सुरक्षित रखने के लिए भी हरी मिर्च बहुत फाइदेवन्द है इसमें भरपूर मात्रा में एंटियोक्षडेंट होते हैं जो शरीर की सफाई आंत्री ग्रूप से करते हैं साथी फ्री रेडिकल से बचा कर कैंसर के खत्रे को कम करते हैं अगला फाइदा देखते हैं हरी मिर्च के सेवन से फैंफणों के कैंसर का खत्रा कम होता है आते धूमरपान का सेवन करने वालों को हरी मिर्च को अपने भोजन में ज्यादा शामिल करना चाहिए क्योंकि उन्हें फैंफणों के कैंसर का खत्रा सबसे ज्यादा होता है ये थे हरी मिर्च के फायदे।